हेलो दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारा चैनल चंचल टेग में तो आज हम बात करेंगे कि अगर आपके चैनल के उपर भी एक्टिब कम्यूनिटी गाइड़ प्लाइन स्ट्राइक यूट्यूब पर आ चुका है तो आप उसको कैसे हटा सकते हैं मतलब यूट्यूब बा है तो मेरा वीडियो जनूइन था मैंने किसी के कंटेंट नहीं चुड़ाया था ठीक है और जनूइन और यह एडुकेशनल परपस के लिए था मैंने एक टैली सॉप्ट्वेर का उसको मैंने जस्ट डाउनलोड और इंस्टाल करना सिखाया ठीक है ओके तो इसी वीडियो प स्ट्राइब एक आचुका है तो जब मैंने इसको दिखा तो मुझे लगा कि यह यह तो जेनूइन वीडियो है मेरा जस्ट यह एडुकेशनल परपस जस्ट यह डाउनलोड करा मैंने और इंस्टाल करना अब लोगों को सिखाया ठीक है तो पता नहीं यह यूटूब को क्य लगा कि यह वीडियो हार्णफूल है तो इसलिए मेरा जो हार्णफूल और डेंजरस पॉलिस से लिखके यह हमको अगर आपका वीडियो जेनूइन है तो आप इससे हटा सकते है तो मैंने तुरंत क्या किया उस दिन मैंने जब मुझे सुबा मुझे मिला एक मेल तो मैं तो घबर गया था तो उसके बाद मैंने क्या गया कि जो नाइट पर मैं यूटूब बारू को वह एपील जो दो ओप्शन है वह आपर मैंने एपील कर दिया तो यह प्रॉसेस क्या है आप लोग को साथ मैं भी यह शेयर करना हूँ अगर आपका वीडियो जेनूइन है तो 100% है कि आपका वीडियो बैक आएगा है तो चलते हैं हमारा लैपटप के पास और आपको सही इनफॉर्मेशन दे रहा है या पर कैसे क्या-क्या स्टेप आपको लेना है इसके लिए आप पूरा वीडियो देएगा तब भी आपको समझ में आएगा तो सबसे पहले आप लोग को कि अग्रों पे अपना चैनल ओपिन कर लेना है जैसे की मेरा यह चैनल चैंचल टेक नाम से से यह टेक चैनल है मेरा यूट्यूब पे तो आप या पर देख सकते हैं की active community guideline strike यह पर एक है और यहां पर important notifications देखो Community guideline strike यह मेरे चैनल पर लग चुका है एक वीडियो पर यह वीडियो का टाइटल भी है इदर your content how to install tally तो यह September 27 को यह 846 a.m. morning को लगा है यह ठीक है मैं अभी यह night पर वीडियो बना रहा हूं ठीक है तो आप देख सकती आपर mail भी मुझे मिला है YouTube remove your content हाई चंचल टेक आवर तीम हाज रेवीव तो यह रेवीव तो यह है तो यह जो कमेटी गाइड लाइन यह स्ट्राइक है तो यह जो कमेटी गाइड लाइन यह स्ट्राइक है मुझे मिला है यह मेरा एक एडिविकेशनल परपस एक वीडियो होता बस कुछ नहीं ठीक है तो मुझे यह कंफर्म यह मुझे बैक मिल जाएगा ठीक है तो वाट तो दू नेक्स 95% of creator who get one strike फिर मतलब आगर आपके चैनल पर अगर स्ट्राइक आ जाता है तो आपको करना क् आपको बैठे रहना नहीं है ठीक है तो यहाँ पर देखो रीवियू कंटेंट हेर यहाँ पर आप्शन एक यहाँ पर आपको अब लोग करना है जैसे आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर रीवियू एंड इसू आव तो इंस्टॉल टैली.erb9 और विंड़ 7,810 तो यहाँ प यह तीनो स्टेप पे काम करेगा ठीक है रीवियू करने के लिए तो यहाँ पर देखो यहाँ पर देखो द्यार में भी इसू वित यूर कंटेंट ठीक है वी फांट सम्थिंग दाट में वाइलेट यूट्यूब गाइडलाइन्स ठीक है एडिट यूहाँ वाद स्ट्राइक विस्यबलिटी रिमॉट जो मेरा यूट्यूब का जो विडियो है यह यूट्यूब बालों ने इलिट कर चुका है तो हमें करना के यह यह पर इंद पिगिंग रिव्यू बीगिं रिव्यू के क्लिक करना है ठीक है करने के बाद आपको देखो take a look at your content keeping policies in mind ठीक है एक बार देखने को बोला है यह ठीक है फिर यहाँ पर policy क्या है policy इधर है कि यह क्या YouTube को लगा कि यह harmful और dangerous content है or what to look for the upper content that shows viewers how to gain unauthorized free access to audio content audio visual content whole video games software or streaming services that normally require payment is not allowed this policy applies to videos video descriptions comments live streams and any other YouTube product or feature keep in mind this list is not comprehensive ठीक है तो यह message देके harmful और dangerous लगा तो यह read policy इदर है आप इसको click करके यह नया page open होगा यह आप देख सकते यह video है मतब यह harmful or dangerous content आप क्या चीज़ है इसको पढ़ सकते है ठीक है तो इसके बाद आपको करना क्या है यह आप यह आपर देखो what do you want to next appeal the decision take no action two points आपके पास है तो एक है appeal the decision that submit appeal ठीक है मैं यह पर submit appeal करने जा रहा हूं यह पर देखो how it works we will review your content and let you know within 24 hours मतलब यह 24 hours के बीच में यह हमको reply देगा if it didn't violate our policies we will put back ठीक है नहीं तो यह हमको वीडियो बैक कर देगा यह आपर कुछ leave a comment यह आपर optional है तो आपको यह description section में मिल जाएगा जो text है तो मैंने इसको copy करकि यह पर paste कर दिया आपको थोड़ा सा change कर लेना है same to same text नहीं लिखना है ठीक है message फिर submit appeal यह पर click कर देना है जैसे आप submit appeal पर click करोगे तो यह पर एक pop-up आएगा where review your appeal did you know that most creators never get a second strike check out our committee guidelines anytime your answer ठीक है तो यह message आपको मिला है फिर dismiss यह आपर dismiss करते जिए ठीक है यहीत आज के video thank you झाल